नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with PankajNadiya में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं हमारे दिमाग के बारे में। Interesting facts about the human brain. इंसानी दिमाग, हमारा दिमाग, हमारा ब्रेन जो होता है वो कितना पावरफुल होता है उसके बारे में बात करेंगे, उसके कुछ फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि आखिर हमारे दिमाग की कैपेसिटी कितनी होती है। कई बार हम बोलते हैं कि मेरा दिमाग थक जाता है या मुझे कुछ याद नहीं रहता है। कई बार हम दूसरों के बारे में बोलते हैं उसके दिमाग में कुछ नहीं है। लेकिन दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि जो Human Brain होता है उसकी संग्रह शक्ति यानी कि स्टोरेज कैपेसिटी इतनी ज़्यादा होती है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। तो interesting, interesting facts about the human brain के आज के इस सीरीज में हम देखेंगे कि आखिर कितनी होती है। क्या आप अनुमान लगा सकते हो, गेस कर सकते हो कि हमारे ह्यूमन की, किसी भी इंसान की ब्रेन की स्टोरेज कैपेसिटी कितनी हो सकती है और हम उसका कितना इस्तेमाल करते हैं, तो कितनी हो सकती है। आजकल हमारे जो लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स वगैरह आते हैं, मोबाइल्स आते हैं, उसमें फोर जी बी, फिफ्टीन जी बी या सोलह जी बी, बत्तीस जी बी, अड़सठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी, हमारे लैपटॉप में वन टी बी, वन टेराबाइट तक की मेमोरी होती है और उससे ज़्यादा भी होती है सुपर कंप्यूटर में और वगैरह वगैरह। लेकिन हमारे दिमाग में, एक इंसान के दिमाग की स्टोरेज कैपेसिटी कितनी होती है उसके बारे में हम अनुमान नहीं लगा सकते, इतना बड़ा हमारा दिमाग होता है। तो the human brain has estimated storage capacity of 256 exabytes और we can say 256 billion GB. अर्थात एक इंसान के दिमाग की स्टोरेज कैपेसिटी 256 एक्साबाइट के जितनी होती है। जिस तरह से गीगाबाइट से उसी प्रकार से एक्साबाइट होता है और एक्साबाइट 256 एक्साबाइट, यदि हम उसे गीगाबाइट जीबी में कन्वर्ट करते हैं तो 256 बिलियन जीबी होगा। यानी कि इसे स्टोर करने के लिए हमारे पास कोई पेन ड्राइव, कोई मेमोरी कार्ड, कोई हार्ड डिस्क नहीं हो सकता। This is the equivalent of 1.2 billion average PC hard drives. अर्थात यदि हम पीसी कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव की मेमोरीज के साथ इंसान के दिमाग की मेमोरी की स्टोरेज कैपेसिटी की तुलना करते हैं तो 1.2, एक दशमलव दो बिलियन पीसी की हार्ड ड्राइव्स कलेक्ट की जाए और रखी जाए तो उसकी जितनी स्टोरेज कैपेसिटी होगी 1.2 बिलियन पीसीज की हार्ड ड्राइव्स की, उतनी कैपेसिटी इंसान के दिमाग की स्टोर करने की शक्ति होती है, यानी कि बहुत ज़्यादा होती है।
और इससे आगे बात करें, यदि हम सीडीज़ में कॉम्पैक्ट डिस्क आता था, यदि आपने देखा हो तो सीडी आता था, बीच में से एक होल रहता था चमकीला प्लास्टिक का, तो उसके अंदर पहले मूवीज़ वगैरह देखा जाता था या डेटा स्टोर किया जाता था। तो यदि हम सीडी में कन्वर्ट करना चाहें इस मेमोरी को, इंसान के दिमाग की मेमोरी को यदि सीडी में कन्वर्ट करते हैं, कॉम्पैक्ट डिस्क में कन्वर्ट करते हैं, तो enough CDs to make a stack which would reach beyond the moon, यानी कि इतनी ज़्यादा सीडीज लगेगी कि उसका यदि ढेर लगाया जाए तो वह ढेर चांद से भी ऊपर चला जाएगा। यानी कि इतनी ज़्यादा सीडीज की, कॉम्पैक्ट डिस्क की ज़रूरत पड़ेगी कि उसका ढेर लगाया जाए तो वो चांद से भी ऊपर चला जाएगा, इतनी ज़्यादा सीडीज चाहिए। अब आप अनुमान नहीं लगा सकते कि इंसान के दिमाग की शक्ति क्या होती है, उसकी ताकत क्या होती है। और इससे भी यदि आगे बात करें तो 15 libraries for every person on the planet, अर्थात कि इस दुनिया में रहने वाले प्रत्येक इंसान को यदि 15-15 लाइब्रेरी दी जाए और उसकी जितनी स्टोरेज कैपेसिटी है उतनी कैपेसिटी इंसान के दिमाग की होती, एक इंसान के दिमाग की। तो हमारा ब्रेन बहुत पावरफुल है दोस्तों। यानी कभी ऐसा मत बोलना कि यार मेरा दिमाग काम नहीं करता है, मेरा दिमाग ये नहीं, हमारा दिमाग बहुत शार्प है और कुदरत ने इसके अंदर इतनी ज़्यादा शक्तियाँ दी है, यदि आप इसका सही इस्तेमाल करोगे तो आप न जाने कहाँ से कहाँ पहुँच जाओगे। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइए। Thanks for watching. Video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं कुछ ऐसे ही नए Interesting Facts के साथ, तब तक के लिए अलविदा।